So hello everyone, this is Priyanshu, मैं सभी का स्वागत करता हूँ फिर हमारे YouTube channel BookYourSeatNow पे। तो आज हम बात करने वाले हैं आपके neet pg aspirants को लेकर कि क्या CRURRENT SCENARIO चल रहा है आपका, क्या एनबीए की तरफ से ऑफिशियल नोटिफिकेशन आई है, कब तक आपका एग्जाम हो सकता है और क्या आपको इस साल भी सीट इंक्रीजमेंट देखने को मिलेगा या नहीं मिलेगा। तो ये सारी चीज़ें हम इस वीडियो में जानने वाले हैं। तो वीडियो काफ़ी इन्फॉर्मेटिव होने वाली है। अगर आप neet pg एग्ज़ाम के लिए देख रहे हैं, एग्ज़ाम देने वाले हैं, या फिर आप देख रहे हैं कि कैसे क्या आपको प्रोसीड करना अपनी counselling के लिए, जो भी आपका स्कोर आने वाला है, एक एक्सपेक्टेड स्कोर तो आपको कहीं ना कहीं अंदाज़ा भी रहता है हर स्टूडेंट को कैसी क्या उनकी प्रिपरेशन चली उस हिसाब से। तो चलिए बिना ही देरी के हम ये वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं आपकी एनबीए की तरफ से क्या अब तक का अपडेट है, क्या सिनेरियो चल रहा है एग्जाम को लेकर। तो देखिए, जैसे कि आपको मालूम था, एक रात पहले ही आपका एग्जाम को पोस्टपोन कर दिया गया, कैंसिल कर दिया गया था, जिसका रीज़न ये बताया गया था कि चांसेस ये थे कि आपका neet pg का पेपर भी लीक हो गया था। बट अब इसके बाद नेक्स्ट डेट कोई अपडेट नहीं दिया गया था कि ये बताया गया था कि जो आपकी नेक्स्ट डेट होगी वो आपको नोटिफिकेशन के द्वारा आपको प्रोवाइड कर दी जाएगी। बट अभी तक का जो अपडेट है वो ये है कि आपके एनबीए के जो वाइस प्रेसिडेंट हैं उनका एक इंटरव्यू में उन्होंने बोली है कि चीज़ की कहीं ना कहीं आपको जो exam date है वो एक महीने बाद की देखने को मिल सकती है। क्योंकि क्या है रीज़न इसलिए उन्होंने ये दिया कि आपको जो आपके सेंटर्स होते हैं उनको फिर से रीलोकेट करने के लिए उनको कहीं ना कहीं काफ़ी ज़्यादा टाइम लगता है, इसलिए उन्होंने टीसीएस को भी सारी चीज़ें प्रोवाइड कर दी गई हैं कि जितना जल्दी हो सके वो आपका एग्ज़ाम को फिर से दोबारा से कंडक्ट कराया जाए और वो भी फेयर तरीके से। क्योंकि इस बार आपको भी मालूम है कहीं ना कहीं बहुत सारे एलिगेशंस आपके एनटीए के ऊपर लगते हुए दिखाई दे रहे हैं, बहुत सारे पेपर्स भी लीक हुए हैं, बहुत से पेपर कैंसिल भी किए गए हैं। उसी को देखते हुए ये सारी चीज़ें मेजर्स लिए गए हैं। और आपको और एक चीज़ बता दूं, जिस दिन आपका neet pg का एग्ज़ाम कैंसिल किया गया था एक रात पहले, उसी दिन आपके जो एनटीए के डायरेक्टर हैं उनको चेंज भी कर दिया गया था। तो ये भी एक बहुत बड़ा अपडेट है। और कहीं ना कहीं अगर मैं बात करता हूँ तो आपके एग्ज़ाम की, तो वो कहीं ना कहीं लास्ट वीक ऑफ जुलाई में देखने को मिल सकता है। कोई नोटिफिकेशन है वो आपको एडमिट कार्ड जो है वो आपको बीस बाईस तारीख तक देखने को मिल सकता है और आपका एग्ज़ाम 26 टू 30 के बीच में अराउंड देखने को मिल सकता है। ये कहीं ना कहीं एक एक्सपेक्टेड डेट मैं अपनी तरफ से आपको बता दूँ। वहीं पर अब हम बात करने वाले हैं आपकी सीट इंक्रीजमेंट को लेकर कि जैसे कि आपको मालूम होगा कि हर साल कुछ ना कुछ सीटें, कुछ ना कुछ नंबर्स में सीटें आपकी भरती हैं हर ब्रांचेस में। तो इस साल का क्या सिनेरियो, क्या अपडेट है, उसी उस चीज़ को लेकर हम बात करने वाले हैं। जैसे कि आपको मालूम है लास्ट ईयर भी आपकी तीन से चार हज़ार सीटें इंक्रीज़ हुई थी हर ब्रांचेस में अधिकतर। उसी तरीके से इस साल भी आपको कहीं ना कहीं बहुत सारी सीट इंक्रीजमेंट हर ब्रांचेस में देखने को मिल सकती है। और एक नोटिफिकेशन भी आपको बहुत लोगों ने देखा होगा, सब जगह फ्लोट हो रहा था कि आपकी सीट इंक्रीजमेंट को लेकर थ्री ज़ीरो वन ये आपके अप्लाई किए गए थे एनएमसी को कि आपकी सीट इंक्रीज को लेकर बहुत सारे नए डिपार्टमेंट्स जिसमें खुलने वाले थे कॉलेजेस में। जिन कॉलेजेस में आपके डिपार्टमेंट थे उनमें सीट इंक्रीज को लेकर अप्लाई किया गया था एनएमसी को, और कुछ कॉलेजेस ऐसे हैं जिनमें डिपार्टमेंट्स ही नहीं थे, उनको फिर से रीअप्लाई किया था कि आप हमको इस साल आपको ये डिपार्टमेंट्स हमको हमारे कॉलेजेस में चाहिए। अगर मैं बात करता हूँ ये 301 के एप्लीकेशंस में, जिसमें अगर हम बात करते हैं 168 एप्लीकेशन ऐसे थे जिसमें न्यू पीजी मेडिकल कोर्सेज के लिए अप्लाई था, और जो रिमेनिंग 133 सीट्स है उसमें सीट इंक्रीजमेंट को लेकर था पीजी सीट्स के लिए। तो ये आपकी सीट इंक्रीजमेंट को लेकर एप्लीकेशन फाइल की गई थी आपकी, और इनके लिए भी एनएमसी ने अपनी गाइडेंस प्रोवाइड करी है, गाइडलाइंस प्रोवाइड करी गई है मेल के थ्रू। अब देखने में ये आएगा जैसे आपकी एग्जाम हो जाता है उसके बाद से आपकी ये सीट इंक्रीजमेंट का जो सिलसिला होता है वो आपका चलने लगता है। तो एज सच कितनी सीट्स इस साल भी इंक्रीज होंगी वो तो अभी कुछ नहीं कर सकते, बट फिर भी एक अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इस साल भी आपकी 2 से तीन हज़ार सीटें कहीं ना कहीं इंक्रीज होते हुए दिखाई देगी इस साल की भी Counselling में। और अगर बाकी आज के इस वीडियो में बस इतना ही। और अगर आप पेड Counselling लेना चाहते हैं, पेड सर्विसेज लेना चाहते हैं हमसे, तो आप हमको कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। नीचे हेल्पलाइन नंबर दिया गया है, आप हमसे कांटेक्ट करके हमारी पेड सर्विसेज अवेल कर सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही। होप करता हूँ वीडियो इन्फॉर्मेटिव रही हो तो प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर करें, चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।